हलो स्टुडेंज मैं इसेल्फ अभिशेक अगरवाल और स्वागत करता हूँ आपका आप ही के चैनल मैगनेट ब्रेंस पार एक ऐसा चैनल जो दो चार पांच चाप्टर नहीं बल्कि सारे चाप्टर जो आपके सलेबस में और जो आपके सलेबस में नहीं भी हैं उनके एक्स स्ट्वेल्थ केमिस्ट्री का सिकेंड चाप्टर जो लिक्विट सल्यूशन हम लोग देख रहे थे जिसमें हमने पिछले वीडियो में बहुत डीटेल में बात करिए कॉलिगेटिव प्रॉपरटीज में रिलेटिव लोवरिंग इन वेपर पैशर और एलिवेशन इन बॉ इस वीडिटेल में वैसे भी डिसकस कर चुकें कॉलिगेटिव प्रॉपरटी आपको बता चुका हूं कि वह सल्यूशन की प्रॉपरटीज जो सल्यूट के नंबर ओफ मोल्स पर डिपैंड करें मतलब वह से उत्न प्रॉपरटीज को इस बात से फर्क पड़े कि सल्यूट क कि नंबर ओफ मोल्स कितने हैं कम हैं तो प्रॉपरटीज की वैल्यू कुछ अलग आएंगी और अगर ज्यादा हैं तो कुछ और अलग वैल्यू जाएंगी तो ऐसी प्रॉपरटीज को हम कॉलिगेटिव प्रॉपरटी कहते हैं जिसमें हम अल्रेड ही बात कर चुके प्रॉपरशन का डिप्रेस हो जाएगा डिप्रेस बोले तो मायूस नहीं डिप्रेस का मतलब ही कि कम हो जाएगा जैसे आपको पता है फोर एक्जाम्पल आपको पता है कि वाटर अगर नॉर्मल पर रखा गया इक्पोस्फरिक कंडीशन पर तो वह 0डिग्री सेल्सियस प पर वाटर फ्रीज हो जाता क्योंक्य उसकरीजिंग पॉइंट अब मैं वोटर में आप क्या करो उस वाटर में आप नमक डाल दो फिरसे या दे बॉलिंग प्वें पॉइंध में था एक चुटकी नमक डाला था याद होगा आपको यह बात तो इसमारू भी एक चुटकी अब पानी है जिसके अंदर नमक dissolved है जो कि अब solution है जो कि अब pure solvent नहीं है वो अब 0 degree Celsius पर भी liquid solution के रूप में ही रहेगा यानि कि वो solidified नहीं होगा यानि कि वो नमक के पानी की बर्फ नहीं बनाएगा क्यों क्योंकि जो पानी पहले 0 degree Celsius पर फ्रीज हो जाता था अब उसमें नमक मिलने की वज़े से solution मनने की वज़े से salute के आजाने की वज़े से अब वो 0 degree Celsius से अपना freezing point और कम कर लेगा माइनस में चला जाएगा यानि कि माइनस 0.5 हो सकता है माइनस 0.8 हो सकता है माइनस 1 हो सकता है माइनस 2 डिगरी Celsius हो सकता, वो depend करता है, कितना आपने नमख मिला还 और कॉन सा नमक मिलाया थे, लेकिन ये बात तय है कि जो freezing point 0 degree Celsius पहले पानी का हुआ करता था, अब वो freezing point solution का कम हो जाएगा, आप एक चम्मच नमच और मिला दो, freezing point और कम हो जाएगा, तो भाईया यह freezing point कम होता हुआ जाएगा और इसी बात को बोला जाता है depression in freezing point यह हर solution के साथ होता है हम यह नहीं देखना चाते कि positively deviated solution के साथ होगा चर्फ या negatively deviated solution के साथ होगा सर्फ नहीं यह सभी solution के साथ होगा कि उनका freezing point lower हो जाएगा घट जाएगा, decrease हो जाएगा और ये बिलकुल boiling point से opposite है क्योंकि boiling point बढ़ जाता था पानी का boiling point 100 degree Celsius है नमक मिला दोगे 100 से उपर चला जाएगा अब उपर के temperature पे boil होगा और नमक मिला दोगे और 100 degree से और higher side चला जाएगा और जाएगा temperature पे वो boil होगा तो boiling point तो elevate होता है इसलिए हमने पढ़ी थी elevation in boiling point लेकिन जो freezing point होगा वो depressed होगा जिसकी वज़े से हम उसको बोल देंगे depression in freezing point अब ऐसा होता क्यों है उसकी वज़ा बताता हूँ तो आईए बात करते है depression in freezing point की detail में और depression in freezing point में समझते है सबसे पहले freezing point होता क्या है क्योंकि depression होगा freezing point में ये तो समझ में तब आएगा जाब freezing point बता हो तो freezing point होता क्या है मैं आपको पहले definition बताता हो it is the temperature at which the liquid and solid states मतलब जो substance आप ले रहे हो जिसका freezing point की आप बात कर रहे हो उसका जो liquid और solid state होंगी will have the same vapor pressure मतलब जिस temperature पर उस substance की liquid और solid state का same vapor pressure हो जाए वो temperature हम freezing point मान लेते है जैसे पानी liquid form में और पानी अगर water के रूप में है तो liquid form में लेकिन अगर वो ice के रूप में है अगर वो solidified है ice के रूप में तो वो solid form में तो कहीं तो कोई एक ऐसा temperature हो का जहां दोनों exist करते होंगे और जिस temperature पर दोनों exist करते हैं मतलब water as a liquid and water यानि की ice as a solid दोनों का vapor pressure coexist करता होगा मतलब दोनों का vapor pressure same होगा equal होगा वो temperature को freezing point बोलते हैं जो water के case में 0 degree Celsius यानि की 273 Kelvin होता है यह water के case में होता है मतलब हम कह सकते हैं कि 0 degree Celsius पर water की liquid state और water की solid state दोनों exist करती हैं और करती भी है 0 degree Celsius पर आपको liquid form भी मिल सकता है पानी का और आपको burst का रूप भी मिल सकता है solid form भी मिल सकता है तो 0 degree Celsius पर आपको यह दोनों state मिल सकती है मतलब दोनु state का vapor pressure same हो गया और दोनु state का vapor pressure same हो गया तो जिस temperature पे होगा वो freezing point होगा जैसे पानी का 0 degree celsius freezing point है clear होगे तो freezing point so this is the example that water is having a 0 degree celsius as a freezing point तो यह बाद आपको याद रखनी है मतलब क्या होगा जैसे यहाँ पर एक यह state है यहाँ पर पूरा water जो है वो solid state में ठीक है यहाँ पर जो water है यहाँ पर जो water है suppose करो यह solid state में this is solid state water ठीक है यहाँ पर जो water है side वो liquid state में this is liquid state तो this is liquid state water कहीं तो होगा जहाँ दोनों meet करेंगे मतलब जहाँ पर face transformation चल रहा होगा liquid से solid में या solid से liquid में किसी भी point पर तो चल रहा होगा तो यह जो point होगा this point will be regarded as freezing point so this point will be regarded as freezing point तो यह जो point हो गया this point will be regarded as freezing point of that substance जहां दोनों coexist करे this is called freezing point clear हो गया तो freezing point अभी आपको समझ में आ गया फिलाल अब depression in freezing point क्यों आता है जब हम किसी salute को मिला गए और salute कोई भी नहीं होगा non-volatile salute होगा क्यों non-volatile होगा क्योंकि हमारे syllabus में जितनी भी colligative properties हैं वो यह मन कर चली है कि salute जो मिलाया गया है solution मनाने के लिए वो non-volatile मिलाया गया हाला कि आप ले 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 लेते तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ता answer जो आना चाहिए वही answer आता मतब जो result ultimate होता हो तो वही result आता लेकिन values में थोड़ा बहुत changes आ सकते थे बट as if for now हमारे पास non-volatile solute का ही content है clear हो गया अब screenshot ले लो इसके बद में depression क्यों हता है freezing point में वो explain करता हो screenshot लो आप तो यह था हमारा freezing point के बारे में तो बच्चो अब जानते थोड़ा सा आगे कि freezing point में depression आता क्यों है समझना मेरी बात को हमने क्या का समझना कि हमारे पास यह solvent सफोस करो यह solvent ठीक है आप इस solvent का अपना vapor pressure होगा और इस बार इसको heat नहीं करना क्योंकि heat करके तो तुम इसका vapor pressure बढ़ाओगे तुमको इसको solid में लेकर जाना है तो तुम्हें इसके अंदर से heat निकालनी होगी मतलब अगर यह solvent है say this is solvent A तो भाईया यह solvent जो है यह किसी temperature पर होगा जहां पर इसका कुछ vapor pressure होगा अभी यह किसी temperature पर होगा जहां पर उसका कुछ vapor pressure अभी होगा अब तुम्हें क्या करना है यहां से उसका vapor pressure बढ़ाना है क्या बॉइलिंग में तो हमने बढ़ाया जा क्योंकि हम चाहते थे यह बॉइल हो और बॉइल होकर अपना वेपर पेशर इतना बढ़ा इतना बढ़ा इतना बढ़ा है कि यह तक पहुच जाए तो हम इसको पीछे की तरफ आना पड़ेगा या अपना वेपर पेशर कम करना होगा क्योंकि solid का वेपर पएशर कम होगा जाई सी बात है तो आप क्या करोगे इससे जालोगे और धीरे-धीरे यह क्या हो जाएगा वेपर प्रेशर कम करता जाएगा और अल्टीमेटिक पॉइंट आएगा जहां पर यह जहां पर यह सॉलिड के वेपर प्रेशर के एक्कोल हो जाएगा जिस इस टेंपरेशर पे वो हुआ उसको हम इसका फ्रीजेंग कोईन बोल देंगे कैसे मैं समझा देता हूं अब यह बात मैं आपको ग्राफ के थू समझाता हूं तो यह वाली चीज़ जो है मैं इस इस सम्थिंग जो मैं ग्राफ प्लॉट कर रहा हूं किसके बीच में इस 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 ग्राफ प्लॉटेड बिट्वीन किसके बीच में वेपर प्रेशर एंड टेंप्रेचर के बीच में वेपर प्रेशर एंड टेंप्रेचर तो उससे आप और जल्दी समझ जाओगे इस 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 ग्राफ प्लॉटेड बिट्वीन वेपर प्रेशर एंड टेंप्रेचर ठीक है तो वेपर प्रेशर एंट इंप्रेचर के बीच का ग्राफ है और इस बात को समझते तो अभी तो मैंने सिर्फ अगर यह इस एक्सिस बना दी और इस एक्सिस पर मैं ले रहा हूं वेफर फेशर ठीक है so this is vapor pressure this is vapor pressure and this is temperature यहाँ पर मैं ले रहाँ क्या? temperature so यहाँ पर हमारे पास क्या है? temperature अब बात को समझना थोड़ा सा यहाँ 180M की लाइन बनानी के जरूरत नहीं है पूछो क्यों क्योंकि 180M तक मुझको लेकर ही नहीं जाना क्योंकि मुझे उबालना थोड़ी ना है पिछली बार हमने यहाँ पर 180M की लाइन बनाई थी अगर आपको याद हो तो boiling point में वह मेरे को बनाना ही नहीं है क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं 180M तक जाए क्योंकि मुझे बॉइल करता ही नहीं है मुझे तो इसका vapor pressure कम करना है उल्टा ठीक है और अब्या लेता हूं यह solvent यए है जो किसी वी temperature पर अभी फिलाल किसी भी temperature पर और अभी फलाना vapor pressure लेकर चला है फलाना मतलब कुछ भी vapor pressure लेकर चला है तो इस वैल्यू का कोई vapor pressure और इस temperature पर कुछ है ठीक है ना मेरे लिए ये temperature important है और ना मेरे लिए ये vapor pressure की value important है बस मैंने तो फलाने temperature पे फलाना vapor pressure माल लिया फलाना बोले तो कुछ भी हर कुछ समझना रहा है तो ये मैंने कुछ भी vapor pressure अभी फिलाल के लिए माल लिया किसी particular temperature और ये किस का case है ये है solvent का case this is pure solvent का case ठीक है यही वाली चीज़ वहाँ पर plot कर रहा हूँ तो this is pure solvent का case अब मैं इसको गरम नहीं कर रहा है heat नहीं दे रहा है मैं इसको थंडा कर रहा हूँ मतलब मैं इसके अंदर से heat निकाल रहा हूँ तो मैं इसके अंदर से क्या कर रहा हूँ heat बाहर की तरफ निकाल रहा हूँ heat released तो मैं इसको थंडा कर रहा हूँ इसके दोबारा heat release हो रही है मतला मैं इसको थंडा कर रहा हूँ चब मैं इसको थंडा करूगा तो इसका vapor pressure क्या होगा कम होगा कम होगा, कम होगा, कम होगा, कम होगा, कम होगा और यह और यहां तक कम हो गया यहां पर क्यों रोकी कहानी क्योंकि यहां तक वेफर प्रेशर जो कम हुआ था वह लिक्विड अवस्था महीं कम हुआ था मतलब यहां तक वह लिक्विड स्टेट महीं था मतलब जो सॉल्वेंट था यहां तक वह लिक्विड स्टेट महीं था मैं लि ये लिए बिल्कुल उस दिशा में निकल गया था तो भाईया यहां से मैंने उसको थंडा करना शुरू किया उसने वेपर प्रेशर कम करना शुरू किया ये देखो कम कर रहा है वेपर प्रेशर बल्कि तुम और थोड़ा सा स्लैंड बना सकते हो ये देखो ये कम कर रहा है व लिक्विड स्टेट तक की बात थी और यहां तक तो उसने कम किया अब यहां पर मैं रुक क्यों गया उसकी वज़ा क्या है कि मैं यहां पर रुका हूँ उसकी वज़ा यह क्योंकि यहां पर रुकने का मतलब यह कि यहां तक तो वह लिक्विड स्टेट में था और अब इससे वो बिल्कुल एक सीधी लाइन बनाएगा क्योंकि solid state में जो वेफर पेशर होता है वो directly proportional होता है temperature के exponentially नहीं होता linearly proportional होता है directly वो भी linearly तो वो straight line देगा तो वो यहां से straight line देदेगा आपको concept clear हो गया तो भाईया यहां से तो वो इतना उसने curve start किया था यह curve बनाया था जो liquid state का था और liquid state के बाद वो solid state में आ गया ठीक है लेकिन overall अपनको common चीज़ क्या देखने को मिली common चीज़ अपने को यह देखने को मिली कि जब temperature आप कम करोगे तो वेपर प्रेशर कम होगा ठीक है जब आप temperature कम करोगे क्योंकि temperature बढ़ाने से वेपर प्रेशर बढ़ता था तो temperature कम करने से वेपर प्रेशर कम होगा तो भाईया यह वेपर प्रेशर आप कम कर रहे हो अब मेरी बात को आगे सुनना यह किसकी बात थी यह solvent की बात थी अब एक काम करता हूँ मैं solvent की जगा अब इसमें मिलावट कर देता हूँ किसकी मिलावट कर देते हैं भाईया, solute की तो अब इसके अंदर मैंने add कर दिया कौन? solute कौन सा solute? एक Non-Volatile Solute तो अब मैंने इसके अंदर add कर दिया एक Non-Volatile Solute तो भाईया, अब मिलावट होगे यह solute भी आ गया, अब मेरे को बताओ जैसी solute आया तो जो पुराना फालाना temperature था अब उस temperature से जो temperature था उस समय जो vapor pressure solvent कह था अब उस vapor pressure से कम vapor pressure होगा कि जदा होगा जाहिर सी बाते कम vapor pressure होगा, क्यों कम होगा क्योंकि जब solute आ गया वो भी कैसे non volatile, non volatile ने तो कसम खा रखी है खुद तो वेपर बनाऊंगा नहीं नहीं दूँगा तो भाईया उसने खुद तो वेपर बनाया नहीं सॉल्वेंट को भी वेपर बनाने नहीं दिया तो उसने क्या करा सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर और कम कर दिया और अब वो solvent का नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि solvent का vapor pressure अब नहीं रहा, solute के आ जाने के बाद, वो solution का vapor pressure रहा, तो हम ये कह सकते कि उसने solution का vapor pressure और कम कर दिया, उसी temperature पे, तो नहींगा, तो पहले, जो temperature पे solvent का एक जादा vapor pressure था, अब उसी temperature पर अगर हम देखे अब अगर उसी temperature पर हम देखे तो जो solution का vapor pressure होगा वो और कम हो जाएगा तो भाया ये जो solution का vapor pressure है ये और कम हो गया ये रब solution का vapor pressure ये और कम हो गया and this is a vapor pressure of solution clear हो गया solution का जो vapor pressure जानि की solution बोले तो A plus B और solvent पे और था तो कौन था? सिर्फ A था तो अब इसके अंदर A प्लस B आ गया है क्योंकि ये A है और solute जो है वो B है तो अब ये जो बन गा ये A प्लस B बन गा है और इसकी वज़े से जो vapor pressure होगा वो कम होगा समझ मैं या उसी temperature पर अगर मैं बनाओ तो ये vapor pressure की value कम होगी उसी temperature पर क्यों? क्योंकि solute बोलते हैं हम खुद vapor नहीं बनाएंगे और जो solvent पहले अच्छा vapor बनाता था इस temperature पर अब उसके भी कम vapor pressure बनवाएंगे उसके भी कम vapor बनवाएंगे तो vapor pressure कम हो जाएगा तो भाईया ये vapor pressure कम हो गया और अब ये solution बन गया और इसके अंदर से फिर से तुमने क्या करी heat को निकालना शुरू किया मतलब इसको थंडा करना शुरू किया तो ये भी vapor pressure कम करेगा तो ये भी vapor pressure कम करेगा कम करेगा कम करेगा और कम करते करते इस point पर आकर solid के साथ मुलाकात करेगा और फिर इससे और कम किया तो solidified हो जाएगा तो ये पूरी पट्टी ये follow कर लेगा solid वाली लेकिन ये हमें समझ में आ गया कि ये वो point है जहां पर वो solid से मुलाकात कर रहा है मतलब ये वो point है जहां पर solution का liquid face क्योंकि ये भी solution का कौन सा face है liquid face है और solution का solid face coexist करेंगे इस temperature पे लेकिन पहले तो इस temperature पे करते थे जब मिलावट है नहीं होई थी जब मिलावट नहीं होई थी तो liquid का solvent और liquid solid तो इस temperature पे एक दूसरे से मुलाकात करते थे मतलब ये वो point था जहां दोनों coexist करते थे और वो point एक जिस temperature पे बनेगा वो हमारा हो जाएगा T not F क्यों T not F? क्योंकि that will be considered as the freezing point तो ये हमारा हो जाएगा T not F यानि कि freezing point और not क्यों लगा रहा हूँ? क्योंकि वो पहले solvent या के लेका था लेकिन अब वही freezing point आप देखोगे वही point अब देखोगे आप जो liquid और solid एक साथ मिलते थे वो थोड़े से कम हो गया आप देखो आपको clear दिख रहा होगा वो थोड़ा सा और कम हो गया बलकि और मैं उसको थोड़ा सा difference करके दिखा देता हूँ आपको आपको समझ में आएगा ये उनकी liquid face थी और देखो यहाँ पर बन रहा है वो मतलब इस point पर solution का liquid face solution का liquid face और solution का solid face मुलाकात कर रहे हैं coexist कर रहे हैं और जिस temperature पर करेंगे वो इसका freezing point होगा तो ये एक और freezing point आगया है लेकिन यह आगया टी एफ what is Tf? freezing point of solution तो हमारे पास क्या चीज़े एक है हमारे पास T not F एक है हमारे पास T not F which is nothing but the freezing freezing point of pure solvent और एक है Tf which is nothing but freezing point of solution क्योंकि यह वो temperature है जिस पर solid state और liquid state दोनों coexist कर रही है तो यह हो गया T not F ये वाला point और एक हो गया Tf ये वाला point लेकिन अब आप देखोगे कि पहले जब solvent अकेला था तो जादा temperature पर freeze हो जाते थे मतलब relatively जादा temperature पर freeze हो जाते थे लेकिन जब मिलावट हो गई solute आ गया solution बन गया तो अब उसकी जो मुलकाद उसके solid phase के साथ होगी जिस point पर वो उसके solid phase के साथ मुलकाद होगी वो temperature जो होगा वो और कम हो जाएगा तो temperature जो T not F वो relatively जादा है और जो Tf वो कम है क्योंकि आप जब ऐसे आओगे तो temperature तो कम होगा ना तो T not F बढ़ा हो और Tf कम है मतलब पहले जो जादा temperature पर फ्रीज हो जाता था अब उसके अंदर अगर आप solute की मिलावट कर दोगे तो वो आप और कम temperature पर फ्रीज होगा और ये difference जो आ रहा है ये जो घट रहा है freezing point इसी difference को हम बोलते है depression in freezing point कौन सा difference ये difference जो freezing point के बीच में अंतर ला रहा है ये difference है delta tf which is nothing but which is nothing but t not f जो पहले जादा था बाद में मिलावट के बाद का freezing point जो की कम हो गया that is tf इन दोनों के बीच का difference है delta tf इन दोनों के बीच का difference है delta tf तो ये है आपका delta tf which is equal to t not f minus tf तो freezing point of pure solvent जो की जादा होगा minus freezing point of solution जो कम हो जाएगा क्योंकि इसमें solute आने से vapor pressure कम हो गया तो फिर solid पर मिलने की जो समय है या मिलने का जो temperature है वो और कम हो जाएगा ये कब होगा जब solute मिला दोगे अब और जादे solute मिला दो मैंने तो a plus b बनाया है तो ये vapor pressure और नीचे से शुरू होगा और जब ये और नीचे से शुरू होगा तो फिर ये और कहीं पीछे मिलाकात करेगा solid phase से और जब ये और पीछे कहीं मिलाकात करेगा solid phase से तो और कम temperature पर ये freeze होगे मतलब तो और freezing point घट जाएगा यानि कि ये जो delta tf की width है ये जो चोड़ाई है ये चोड़ाई और बढ़ती जाएगी जितना जादा salute आइड करते जाओगे इसका मतलब the more the salute you add the lesser will be the freezing point the more the depression in the freezing point we can say उतना जादा depression मिलेगा freezing point में जितना जादा आप salute आइड करते जाओगे freezing point और depressed होता जाएगा और कम होता जाएगा तो जितना salute आप मिलाते जाओगे freezing point उतना घटता जाएगा तो फिर depression in freezing point हुई की नहीं हुई colligative property हो गई भाईया क्योंकि colligative property तो वह property जो salute की particles की संख्या पे निर्भर होकर चले और हम तो कही रहें solute हम और मिला देंगे तो freezing point में और depression आएगा मतलब depression in freezing point जो है वो solute के number of particles पर depend करता है या depression in freezing point क्या freezing point ही depend करता है क्योंकि freezing point solute के जो particles है उनके उपर चलता है जितने solute के particles होगे freezing point उतना कम होता जाएगा अभी मैंने सिर्फ नमक मिला है freezing point कम होता जाएगा concept clear है तो ये delta TF होता है और ये इनका graphical approach होती है ये graph बहुत important होता है ये graph बहुत important है जो सारी बाते समझाता है आपको तो clear हो गया freezing point का depression clear हो गया अब सवाल ही आता है कि इनके applications कहां कहां होती है तो मैं applications कुछ बता देता हूँ जैसे आप देखोगे कि जो foreign countries होती है जहाँ पर मैंदब France हो गया European countries हो गया उनका normal temperature ही minus में चलता है उनकी जिंदगी minus में चलती है reason में क्यों क्योंकि European countries याज़ते है cold countries होती है आप France France की बात कर लो कि normal temperature 2-3 degree Celsius थक्का बहा होता है अब क्या होता है उससे चीजे होती है पहली चीज उनकी जो पानी भरा होता है और वो जो पानी भरा होता है वो इक इंजिन का लपेट दिया जाता है और उस पाइप में थंडा पानी गुजारते हैं ताकि जो इंजिन गरम हो रहा है वो हीट को थंडे पानी का जो पाइप है वो गेन कर ले यानि कि जो इसके अंदर से थंडा पानी गुजार रहा है पाइप के अंदर से वह इंजिन की हीट को गेन कर ल तो foreign countries में तो इंजन वैसी सीज हो जाएगा पूछो क्यों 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 क्योंकि वो जो pipe है जिसके अंदर पानी प्योर वाटर दोल राए वो 0 degree Celsius पर तो normal condition पही रहेगा क्योंकि वहां उन cold countries का normal temperature 0 degree, 2 degree, 1 degree है तो वो pipe के अंदर का ही पानी pipe के अंदर ही बर्फ बन जाएगा तो फिर वो properly उसको circulate नहीं करेगा water circulation नहीं होगा और water circulation नहीं होगा तो भाईया heat energy जो engine गरम हो रहा है उसकी heat energy को gain नहीं कर पाएगा engine seas होने का पूरा पूरा डर है इसलिए वो क्या करते हैं अपने car radiators में pure water की जगा water का solution डाल देते हैं water with glycol डाल देते हैं या water के साथ कुछ और non volatile solute डाल देते हैं क्योंकि वो यह जानते हैं कि अगर हमने water के साथ किसी चीज के मिलावट कर दी तो यह बन जाएगा solution और solution का freezing point पानी के freezing point से भी कम होगा तो वो freezing point वहापर decrease हो जाता है जो minus 3 minus 4 तक पहुच जाता है और जो normal condition पे तो नहीं पहुचता लेकिन हाँ extreme cold पड़ी तो जरूर पहुच जाएगा लेकिन वो उसकी भी वेवस्था करके रखते हैं लेकिन वो अपने उस solution का freezing point कम कर देते हैं क्योंकि उन्हें मालूम है कि एक दो degree तो हमारे देश में normal temperature है तो इसमें क्या होगा pipe के अंदर का ही पानी जो होगा वो बर्फ ना बन जाएगा तो वो बर्फ ना बने इसके लिए उसका solution मना कर रखते हैं तो वो pure water की जगा पानी के साथ कुछ solute मिला कर रखते हैं वो glycol होता है या कुछ और solute भी हो सकते हैं non-volatile क्योंकि वो जानते हैं कि freezing point इससे कम हो जाएगा दूसरा कभी आपने देखा होगा जो highways होते हैं वहाँ पर बहुत जादा बर्फ बारी होती है तो वह highways बंद हो जाते हैं road traffic jam मतलब उसको block कर देते हैं और बोल देते हैं यह रास्ता अब 2-4 दिन के लिए बंद है क्योंकि भारी बर्फ बारी होई है जम्मू श्रीनगर जो highway वो हमारे अकसर बंद होता है क्योंकि भारी बर्फ बारी हो जाती है तो उस highway को बंद कर दिया जाता है cold countries में तो ऐसे कई highways हैं जो frequently बंद कर दिये जाते हैं अब वहाँ पर क्या करते हैं जो आसपास का administration होता है जो city का administration होते हैं वो लोग क्या करते हैं वो लोग आते हैं उनकी गाड़ी आती है और उस गाड़ी से वो लोग क्या होता है जहां पर highway पर पूरी बर्फ बिची और जो बर्फ जमी होई अभी 0 degree Celsius या माइनस 1 degree Celsius पे वो अपना freezing point और कम कर लेगी वो अपना freezing point और कम कर लेगी और फिर वो बर्फ जो थी वो liquefied होना शुरू कर देगी क्योंकि वहाँ temperature उतना नहीं है जिस point पर उसका freezing point आ चुका है तो वो बर्फ जो होगी वो melt होना तो वो जो salt होता है जैसी उसके साथ बर्फ मिलती है तो वो क्या करते है अपना freezing point कम कर लेते हैं और वो बर्फ अब ऐसे temperature पहुंच जाती है जहां वो liquid state में रहती है तो वो liquid state में आना शुरू कर देती है और melt होना start कर देती है उससे दो चीज़े होती है रास्ता खुल जा रहा है तो यह बहुत important application है depression in freezing point की और यह बहुत जगा use होती है क्योंकि हमें पता है pure solvent का freezing point होता है अगर उसमें एक solute मिला दो non-volatile precisely solute मिला दो तो वो अपना freezing point और कम कर लेगा और ज्यादा कम कर लेगा clear हो गया अब वो अगर zero degree पर है जैसे बर्फ तो वो माइनस में चले जाएगा उसका freezing point clear हो गया तो यह सारा उसका reason था अब हमें समझना यह जो डेल्टा टीएफ इसकी mathematical expression क्या है mathematical इसकी equation क्या है उसको समझता है पहले आप इसका screenshot ले लो जल्दी से screenshot लो फिर अपन mathematical equation की बात करते हैं तो यह हमने देख लिया भी graphical method की freezing point में जो depression होता है यानि कि डेल्टा टीए वो graphically कितना value का आता है और यह बात भी तैय हो गई कि जब solute और मिलाते जाओ गए तो और जादा solute आने की वज़े से vapor pressure और कम होगा और vapor pressure और कम होगा तो solid से वो और नीचे मिलेगा यानि कि वो और कम temperature पे मिलेगा और यह जो width है डेल्टा टीएफ की यह और बढ़ती तो डेल्टा टीएफ की जो आपको width दिख रही है वो और चौड़ी होती जाएगे तो यह साबित करता है कि जो depression in freezing point है यानि कि डेल्टा टीएफ वो आपका एक colligative property है अब इसका mathematical expression क्या है वो भी समझ लेते हैं उसकी भी बात कर लेते हैं तो mathematical expression भी देख लेते हैं अब ड देखा कि भी यह जो डेल्टा टीएफ है उसको जब हमने compare किया तो उसको देखा हमने that delta TF was coming out to be directly proportional to molality मतलब यह भी किसके proportional आ रहा है molality के directly proportional आ रहा है मतलब most of solute per kg of the solvent जितने होंगे उतना ज्यादा delta TF होगा जैसे कि elevation in boiling point में delta TB था molality के proportional वैसे यह भी molality के ही directly proportional है यानि कि small m के तो हम लिख सकते हैं delta TF is directly proportional to m proportionality का sign open करेंगे तो क्या आएगा एक constant वहाँ क्या आया था KB यहाँ बस आएगा KF into molality तो यह final expression बनेगा जहाँ पर KF क्या होगा KF will be nothing but it is called molal depression constant वहाँ पर याद है KB क्या था molal elevation constant क्योंकि वह elevation का बताता था constant यह depression के बारे में बताएगा तो it will be molal depression constant और इसका दूसरा नाम होता है cryoscopic constant तो इसको हम cryoscopic constant बोलते हैं cryoscopic constant था यह cryoscopic constant भी इसको बोला जाता है और competitive exam में यही नाम से आएगा cryoscopic तो यह KF होता है जो कि एक molal depression constant होता है जैसे KB था वैसे यह KF होगा clear हो गया तो यह सारी चीज़े बहुत important होती है और यह चीज़े हमें जानना बहुत ज़्यादा जरूरी होती है तो यह हमारे लिए हो गया molal depression constant और cryoscopic constant आप कई बच्चे पूछते हैं कि सर KF की value क्या KF का क्या definition है तो KF की सारी definition मैं बताता हो पहले आप इसका screenshot ले लो ठीक है तो delta TF is equal to KF into molality होगा और इससे आप निकाल सकते हो किसी का भी delta TF और अगर KF निकालना चाहते हो तो मैं KF भी निकाल कर बता दूँगा जो हो जाएगा delta TF upon molality क्योंकि यहाँ से KF क्या हो जाएगा KF will be equal to delta TF divided by molality ठीक है तो यह terms भी आपकी यहाँ पर आ जाएगे क्लियर जल्दी से आप इसका screenshot ले लो उसके बाद मैं KF को define करता हूँ कि KF क्या होता है मुलाल depression constant जो हमने देखा है वो क्या होता है उसको भी हम define करते हैं तो पहला आप इसका screenshot ले लो उसके बाद फिर हम लोग वापस देखते हैं तो अब देखते हैं बच्चो कि हम KF को कैसे define कर सकते हैं मतलब KF क्या होता है और KF को define कैसे करते हैं उसके लिए simple करते हैं काम करते हैं यह वाला part तुम आपको बाद में बताता हूँ पहले हम देख लेते हैं कि KF को हम कैसे define कर सकते हैं अपने लेवल पे हमने लिख लिया कि delta TF यानि की जो depression in freezing point है that is equal to KF जो कि एक constant है for depression constant जिसको cryoscopic constant बोलते है multiplied by molality ठीक है अब if the solution has molality equal to 1 मतलब आप मालो solution की molality equal to क्या है 1 है यानि की unity है तो आपका जो small m है वो actually 1 हो गया और जब small m ही 1 हो गया तो आप इस equation में रखोगे तो इस equation को क्या लिख सकते हो delta TF delta TF is equal to KF into 1 तो यहाँ पर KF जो होगा वो delta TF के बराबर आजाएगा इसका मतलब क्या है कि जो molal depression constant है वो actually freezing point के depression के ही बराबर है बशर्ते अगर solution ऐसा हो जिसकी एक molality हो बशर्ते solution ऐसा हो जिसकी एक molality हो अब बताओ मेरे को solution की एक molality कब हो सकती है जब EKG solvent के अंदर एक mol solute डूबा हुआ हो क्योंकि हमें पता है molality क्या होती है सबको पता है molality क्या होती है molality is molality is equal to mols of solute dissolved per kg of the solvent so it will be weight of solvent and ensure it should be in kg तो यह weight of solvent होता है molality तो molality moles upon weight of solute हो गई अब अगर moles 1 है अगर moles 1 है और solute का weight भी 1 kg है तो भाया molality 1 हो गई की नहीं हो गई molality 1 होई तो एक mol salute अगर है एक kg solvent के अंदर तो हम कहेंगे molality 1 है और उसके लिए जितना भी kF होगा उस solvent का उतना ही freezing point में depression देखने को मिलेगा मतलब उस solvent का जितना भी kF होगा उतना ही उसके अंदर आपको freezing point में depression देखने को मिलेगा for example मैं आपको एक example से समझाता हूँ तब आपको बहुत clear हो जाएगा for example kf for water kf for water is 1.86 1.86 अच्छा इसकी unit क्या होगी पहले मैं unit की बात कर लेता हूँ unit of kf will be Kelvin kg per mole ये तो simple है क्यों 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 क्या लिख सकते हो delta tf upon molality delta tf यानि की change in temperature जो Kelvin में होगा क्योंकि temperature तो Kelvin में ही चलता है तो Kelvin में होगा change भी और molality moles per kg ये moles weight of solvent in kg है तो it will be moles per kg तो Kelvin upon moles per kg तो ये पर kg ऊपर चला जाएगा तो Kelvin के साथ multiply हो जाएगा तो ये हो जाएगा Kelvin kg per mole ये unit हो गई same unit है Kb की भी ये unit थी Kelvin kg per mole Kf की भी same unit है Kelvin kg per mole लेकिन मुद्दा क्या है पानी का जो Kf हो होता है 1.86 Kelvin kg per mole ये मैं आपको factual data दे रहा हूं इसको याद भी रखना पड़ेगा आपको क्योंकि water के case में generally Kf और Kb देते नहीं आपको Kb मैंने बताया था 0.52 Kelvin kg पर mole था यहां Kf कितना हैगा 1.86 Kelvin kg per mole अब मैं आपको इसका मतलब बताता हूं Kf और water 1.86 Kelvin kg per mole है लेकिन इसका मतलब क्या है मेरे मतलब को समझे नहीं अगर मालनो मेरे पास water है ठीक है कितना है water is 1 kg कोई डाउट तो नहीं है पहले भी बोल चुका हूं मेरे पास यह water 1 kg हो सकता है अगर pure water है तो एक लीटर का pure water ही एक kg का weight करेगा क्योंकि पानी की density 1 होती है तो पानी को आप लीटर मिलीटर में बशरते खरीते हो लाते हो लेकिन पानी का weight भी तो निकाल सकते हो आप तो मैंने वही weight निकाल कर पानी को भर लिया एक kg पानी को यहाँ पर भर लिया अब इसके अंदर मैंने glucose को आड़ किया किसको आड़ किया glucose as a solute तो यह अपन ने glucose as a solute add किया कोई पूछ सकता है कितना glucose डाला होगा मैं बोलता हूं मैंने glucose जो डाला वो 180 ग्राम डाला कितने ग्राम 180 ग्राम glucose एक kg पानी के अंदर गोल दिया डिजॉल्व हो गया अब कोई पूछ सकते सर 180 ग्राम ही क्यो लिया क्योंकि 180 ग्राम glucose अगर डालता हूं तो glucose का molar mass जो होता है वो भी 180 ग्राम होता है जिससे moles की संख्या जो आईगी वो 1 moles आईगी गिवन मास अपन मोलर मास करोगे तो moles आते है और क्योंकि 180 ग्राम मैंने मास ले रखा है और glucose का जो मोलर मास है वो भी 180 ग्राम होता है तो 180 डिवाइड बाई 180 कितना moles हो गया एक मोल हो गया अब यह एक मोल glucose है मेरे पास glucose है C6H12O6 और यह एक मोल glucose डूबा पड़ा ह है एक केजी पानी के अंदर तो मैं क्या सकता हूं मुलालीटी वन हो गई मतलब इस सल्यूशन के अगर कोई पूछ से पूछे मुलालीटी तो मुलालीटी वन हो गई ठीक है अम मेरे को बताओ जब प्यूर पानी था तब फ्रीजिंग पॉइंट के टा होना चाहिए था यादे प्यूर ओड़र का फ्रीजिंग पॉइंट हाँ सर यादे इट फ्रीजिंग पॉइंट पूइंट प्यूर वाटर का होता है 0 degree Celsius, बिल्कुल सही pure water का जो freezing point है that is 0 degree Celsius और we can say 273 Kelvin लेकिन जब अब ये solution बन चुका है जब इसके अंदर glucose आ चुका है वो भी कितना, एक mole glucose आ चुका है, तो भाईया इस एक mole के glucose आने की वज़े से अब जो freezing point होगा वो कम हो गया होगा, लेकिन मैं बताओ कितना हो गया होगा, क्योंकि molality 1 है तो जो के एफ होगा इस water का उतना ही उसका freezing point कम हुआ होगा, मतलब इसमें freezing point कितना कम हुआ होगा वो मैं बता देता हूँ, freezing point कम हुआ होगा 1.86 पूछो क्यों, क्योंकि 1.86 जो है वही हमारे पास क्या है Kelvin kg per mole में freezing point और KF की value है तो 1.86 Kelvin जो आएगा 1.86 Kelvin जो आएगा वही freezing point में depression आएगा यानि कि अब जो solution का freezing point है अब जो solution का freezing point है वो solution का freezing point solution का freezing point will be now equal to 273 माइनस 1.86 तो आप 273 में से माइनस 1.86 कर लेंगे तो आपका answer आएगा लगबग 272.14 ये आपका freezing point हो जाएगा clear हो गया 273 मैं से 271.14 my mistake 271.14 का freezing point आएगा अब ये आपका freezing point हो जाएगा मतलब आप देखो जो पानी 273 पर freeze हो जाता था वो अब 1.86 कल्विन और नीचे freeze होगा मतलब वो और 1.86 कल्विन नीचे freeze होगा और 1.86 273 में से माइनस करेंगे तो 272 में तो 1 आगया और 0.86 माइनस करना है तो 271.14 बचेगा तो 271.14 कल्विन पर अब वो freeze होगा अगर बस 180 ग्राम गुल्कोस डाल दो गया तो अंतर देख रहे हो यह होता है के एफ का मतलब के एफ का मतलब यह है कि भाईया अगर मोलालिटी एक है तो मोलालिटी एक होने की वज़े से जो freezing point में depression होगा वो उस solvent के के एक्वल आएगा और पानी का क्योंकि KF 1.86 केलविन केजी पर मोले तो उसके अंदर जो freezing point में depression आएगा वो भी 1.86 केलविन ही आएगा यानि कि जो पानी पहले 273 केलविन पर freeze हो जाता था अब वो 271.14 केलविन पर freeze होगा clear हो गई बात clear हो गई यह होता है केफ का मतलब आप करी लोग बोलेंगे सर केफ मालो कि एक molality नहीं होती दो होती तो फिर freezing point का depression into 2 आता क्योंकि 2 moles है per kg of the solvent मतलब molality 2 है तो फिर केफ जो का double करते उत्ता freezing point में depression आता सर अगर ऐसा solution है जिसकी molality 5 है 5 moles per kg of the solvent है तो फिर kf का multiply by 5 करना और फिर जो difference आएगा वो आएगा delta tf मतलब जो delta tf है फिर वो kf multiply by 5 करके आएगा सर 10 moles है तो into 10 का difference आएगा इसलिए हमने बोल दिया हमें molality अभी नहीं पता तो हम बोल देते हैं into m तब ही जाकर यह formula बनता है delta tf is equal to kf into m क्योंकि हमें molality अभी नहीं पता तो अगर पता चल जाएगी तो हम m की जगा वो molality रख देंगे और else हम molality को multiply करके चलेंगे clear हो गया तो यह चीजों का difference होता है और यह होता है kf को सही डंग से समझ रहा कई बच्चे सिर्फ रट लेते हैं kf जो कुछ नहीं है if the solution has molality equal to 1 then whatever is the change in freezing point is equal to molal depression constant तो यह चीज गलत है मतलब है तो सही statement लेकिन rectification गलत है आपको इसका मतलब समझना पड़ेगा कि यह कहना क्या चाहता है kf तो यह kf है और पानी का kf 1.86 होता है बच्चो यह याद रखना पड़ेगा आपको पानी के लिए जनरली वो देते नहीं है ठीके दे दे तो अच्छी बात है बट बाकि और कोई solvent हुआ तो फिर वो देंगे सबके हम याद नहीं रख सकते kb और kf सिफ water का याद रखना है clear हो गया जल्दी से इसका screenshot लेंगे फिर कुछ thermodynamical equation देखते कि भाईया कैसे हम kf को और निकाल सकते thermodynamically पहले आप इसका screenshot लेलो जल्दी तो बच्चो यह हो गया हमारा kf अब thermodynamically क्या कहते molal depression constant को thermodynamic के साबसे भी निकाला जा सकता है जो की kf is equal to m m into r into t not f का square upon thousand into delta h of f यहाँ पर m का मतलब क्या है सबसे पहले m is molecular mass of the solvent मतलब जिस solvent का आप निकाल रहे हो kf जिस solvent क्योंकि हर solvent का अलग-अलग होता है तो उसका molecular mass ठीक है जो आप उसको gram में भी लिख सकते हो तो gram molecular mass होता है कर जिसको आप molar mass भी बोलते हो आर सबके लिए सेम है gas constant 8.314 joule per kelvin per mole यह सबके लिए constant है t not f का square is the freezing point of the pure solvent t not f मतलब freezing point of pure solvent का जिससे आप water का निकाल रहे हो तो यहाँ पर 273 kelvin का square कर दोगे क्योंकि 273 का square 273 kelvin और याद रखना आपको kelvin में लिखना है क्योंकि temperature की standard unit kelvin में है and delta HF is molar enthalpy of fusion of solvent यानि कि यह enthalpy of fusion है मतलब कितनी heat energy देकर जो fusions होगा process वो start हो सकता है मतलब जैसे water के लिए ले रहे हो तो water का जो ice है वो कितनी energy लेकर अपना face transform कर लेगा face change कर लेगा यानि कि solid से liquid में convert हो जाएगा तो कितनी energy लेकर convert होगा यहां पर वो energy के value लिख हो गया और वो भी एक mole और ice को लेकर अगर आप बात कर रहे हो तो तो molar enthalpy बोलते हो उसको तो आपको molar enthalpy के value लिखनी होगी so it is the amount of energy required to change one mole of ice into one mole of water तो that is called molar enthalpy of fusion for water और किसी और solvent की बात कर रहे हो तो उस solvent के लिए भी वही एक mole उसका solid में से एक mole liquid में जिस energy के gain करने पर convert हो सकता है वो energy आपको यहां लेकनी है clear हो गया तो यह equation भी बहुत important है इस पर भी कई बार competitive exam में सवाल आते हैं तो यह kf is equal to mr t not f का square upon thousand into delta xf compare कर लो तो बहुत जादा अंतर नहीं है kb भी कुछ ऐसे ही था याद हो तो यहां पर भी m था into r था यहां पर बस t not b का square था क्योंकि boiling point का square होगा है यहां पर फीजिंग point का square है यहां boiling point का square होगा divided by thousand तो वहां पर भी था यहां पर भी है into वहां पर delta h जो था वो vaporization वाला था मतलब कितनी heat दोगे आप liquid solvent के एक mole को ताकि वो एक mole का gas form में चला जाए एक mole gas form में चली जाए तो वो molar enthalpy of vaporization होगा यहां पर वही molar enthalpy of fusion है बस इतना अंतर है बाकि दोनों की thermodynamic equation बिलकुल सेम है तो kf, kb आपको एक याद रख लो आपको दोनों काम हो जाएंगे important इनको याद रखना नहीं है important इनको apply करना है क्योंकि competitive exam में इन पर सीधा question आता है ठीके screenshot लेंगे इसके बाद फिर हम लोग और आगे बात करते हैं screenshot लीजा आप तो यह हो गया हमारे पास kb और kf को लेकर बाद अब इसका एक और पार्ट है जिसमें हम लोग समझते है determination of molecular mass यह तो हर बार कर रहे है कई लोग सोचते होंगे सरी बार बार क्यों आजाता heading क्योंकि बच्चों molecular mass पर ना सीधा सीधा सवाल किसी भी colligated property की उपर आ सकता है वो relative lowering in vapor pressure में भी आ सकता है तो वहाँ पर भी हमने molecular mass का expression निकाला था वो आपका elevation in boiling point में भी आ सकता है वहाँ पर भी हमने molecular mass का expression निकाला था depression in freezing point में भी आ सकता है तो यहाँ पर भी MB का expression निकालेंगे और अगली एक और बचिये fourth colligative property ospotic pressure उसमें भी आ सकता है तो वहाँ पर भी हम निकालेंगे लेकित अभी फिलाल के लिए molecular mass का expression निकाल रहे हैं depression in freezing point के expression में तो लिखते हैं molecular mass किसका यह पहली बात तो solute का यह बात याद रखना ठीक है तो solute का molecular mass directly पूछ सकते हैं क्योंकि कई बार जो सवाल आता है बच्चो वह ऐसा आता है an unknown solute of this this mass is being added to this solvent and which depresses the freezing point to this from this to this ऐसे question देते हैं वो बोलते हैं find the molecular mass of that solute आपको molecular mass निकालना है उस unknown solute का क्योंकि solute उनने unknown बोल दिया लेकिन unknown solute पूछा है तो फिर वो molecular mass जरूर पूछेंगे निकालते हैं कैसे निकालेंगे देखेंगे यहाँ पर तो molecular mass solute का पहले तो हम expression लिख लेते हैं delta tf was equal to kf into molality अब बच्चो molality आपको पता है molality यादे it is moles moles upon weight of solvent in kg यही होता है moles को और खोल के लिख सकते हैं क्या given weight upon molar weight तो molality will be equal to moles मतलब given weight given weight किस के? solute के और हम solute को क्या मानते B और solvent को क्या मानते A तो A will be solvent and B will be solute यह तो हम लेकर ही चलने हैं तो अब उसी expression में लिख देते हैं molality will be equal to moles of solute मतलब given weight of solute upon molar mass of solute तो WB upon MB weight of solvent in kg तो this will be WA kg में तो अच्छी बात हैं अगर नहीं हैं तो gram में होगा तो gram से kg में convert करना पड़ेगा तो divide by 1000 करना पड़ेगा वो divide by 1000 ऊपर चला जाएगा तो multiply by 1000 हो जाएगा तो this will be multiply by 1000 ये बन गया molality का expression तो ये हो गया A आपका solvent और B solute तो ये आपका expression आगया molality का कुछ नहीं करो इसमें रख दो इसको expression को तो देखो यहाँ पर delta Tf will be equal to Kf into Wb into 1000 upon MB into WA ensure कि WA इस बार ग्राम में हो क्योंकि उपर 1000 आप लिख चुके हो किसके expression निकलने MB का निकलना है क्योंकि ये ही तो molecular माह से solute का तो आप MB को यहाँ ले जाओ बाकी सब यहाँ ले आओ तो क्या बचा MB will be equal to Kf into Wb into 1000 divided by delta Tf into WA which is in gram खतम बार तो यह आपका expression आगया यह आपका expression आगया that's it समझ आया तो क्या expression आगया MB is equal to Kf Kf into Wb into 1000 upon delta Tf into WA आप चाहो तो delta Tf को और split करके लेख सकते हो क्योंकि आपको पता है delta Tf अगया हो T0F freezing point of pure solvent minus Tf freezing point of solution यह होता है तो आप और इसको open करके लग सकते हो तो एक और expression मन जाएगा एक और expression मैं यहां लिख देता हूँ क्या आ गया mb will be equal to kf kf into wb into 1000 divided by delta tf sorry delta tf की जगा हम को क्या लिखना है t0f minus tf into w in grams तो यह formula भी आप लिख सकते हो clear हो गया तो यह दोनों expression आपके mb के expressions हो गया mb बोले तो molecular mass of solute अब चाहो तो आप derive कर सकते हो जैसे मैंने ऐसा derive कि आप derive हाँ पर exam में भी कर सकते हो बट क्या हो था competitive exam में हमाली लड़ाई समय के साथ चलती है तो इतने समय जाया होगा इससे अच्छा यह हमें याद हो जाए याद रहेगा तो बहुत असानी है और mb से वेक का याद रख लो depression in freezing point में या फिर elevation in boiling point में लगबक से में बस अंतर क्या है elevation in boiling point में क्या आता है mb यहाँ के भी होता है बाकी सब चीज़े सेम होती है यहाँ delta tf की जगा delta tb होगा यानि कि t not b minus tb into w a बाकी सब कुछ से में बस यहाँ पर tf की जगा tb होगा kf की जगा kb होगा mb दोनों के लिए सेम आएगा और कोई अंतर नहीं है तो यह molecular mass क्योंकि सीधा आपको molecular mass पर सवाल आ गया तो यह formula direct रख सकते हो अगर या दे तो नहीं या दे तो derive भी कर सकते हो बट फिर आप time से थोड़ा सा देख लेना क्योंकि इसमें थोड़ा सा time लग सक क्लियर हो गया बच्चो जल्दी से इसका screenshot लेंगे यहां पर हमारा determination of molecular mass complete होता है screenshot के बाद हम वीडियो conclude करते हैं जल्दी screenshot लीजे तो यह हो गया बच्चो हमारा कौन सा तीसरी colligative property जिसका नामे depression in freezing point जैसा कि हमने देखा कि जब हम pure solvent की बात करते हैं तो उसका एक अपना freezing point होता है वो एक particular point temperature पर आकर अपना vapor pressure liquid state का solid state के vapor pressure के equal कर लेता है और उस temperature को हम freezing point बोलते हैं और हर solvent का अपना freezing point होता है लेकिन जैसी उसमें कोई non-volatile solute मिला दिया जाए जैसी कि नमक मिला दो पानी के अंदर तो अब जो freezing point पहले पानी का था जो कि pure solvent था अब उसका freezing point में कमी आ जाएगी जितना जादा आप नमक मिलाते जाओगे उतनी उसके अंदर freezing point में कमी आएगी यानि कि जो पानी पहले 0 degree Celsius यानि कि 273 Kelvin पे freeze हो जाता था नमक के मिलाने से वो 273 Kelvin से नीचे freeze होगा 271, 270, 269 in Kelvin पे freeze होगा और जितना जादा नमक मिलाओगे उतना जादा वो freeze होता जाएगा इससे यह साबित होता है कि भाईया जो freezing point है वो एक colligative property है क्यों क्योंकि वो molality पे depend करती है यानि कि वो solute के moles पे depend करती है और ऐसी property जो solute के moles पे depend करें उसे colligative property बोलते है इसलिए depression in freezing point भी elevation in boiling point की तरह एक colligative property मानी गई है और इसके कई application है cold countries में car radiators में हम pure water की जगा solution बना कर रखते ताकि वो थंड के मौसम में वहाँ radiator के अंदर का पानी बर्फ ना बन जाए जिससे इंजिन सीज हो सकता है वो चीज ना हो दूसरा highways में जो बर्फ बारी होती है कई बार उस पे नमक पहिका जाता है इसलिए पेका जाता है ताकि वो जैसी नमक के साथ मिले तो solution मन जाओ freezing point कम हो जाए और वो बर्फ जो highway पर बिची हुई है जिससे highway जा में उसको हटाया जा सके वो हट जाया असानी से क्योंकि वो पिगल जाएगी बर्फ और melt होकर वो liquid form में बह जाएगी तो highways unblocked होंगे तो यह सारी applications है freezing point की जो हमने देखी अब student आने वाले वीडियो में हम चौती और अंतिम qualitative property की बात करेंगे जो होगी osmotic pressure osmotic pressure की हम बात करेंगे और जैसा कि आपको पता है magnet bins में class 4 से लेकर class 12 तक के हर class और हर subject के exclusive videos हैं जो आपकी पढ़ाई को भैतर बनाने के लिए magnet bins.com पर available है आपको सिर्फ magnet bins.com पर जाना है वहां जाकर इन सारे videos के proper playlist बनिये जिनको आप access कर सकते हो और वहीं से इन से जुड़े हुए notes को भी download कर सकते हो thank you for watching us stay connected stay educated take care